मैं आज ना एक बात आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ कि आज सुबह ही मेरे हस्बैंड मुझे लेकर के अपने फ्रेंड के साथ लगभग एक डेढ़ घंटे फ़ोन पे बात कर रहे थे। पहली बार मैं ये बातें सुन रही थी कि मुझे लेकर के वो अपने फ्रेंड के साथ डिस्कस करे, जबकि वो नहीं करते हैं मुझे लेकर के, और एक डेढ़ घंटे बात कर रहे थे तो थोड़ा सा हैरानी तो होगी होगी। वैसे ही रूम में, बेडरूम में ही बात कर रहे थे और मैं किचन पे खाना बना रही थी, तो शायद उनको नहीं पता था कि मैं उनकी बातें सुन रही हूँ। उनको लगा होगा मैं किचन में बिज़ी हूँ तो शायद आवाज़ नहीं जा रही, पर सभी आवाज़ आ रही थी। मैं बहुत ध्यान से उनकी बातें सुन रही थी और जो बातें मैं सुनी, सुन करके मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। अब मैं हैरान भी थी कि मेरे हस्बैंड मेरे बारे में ऐसा सोचते भी हैं, क्योंकि कभी वो मन की बात मुझे बताते जल्दी नहीं है कि वो मेरे बारे में क्या सोचते हैं। ख़ास तौर पे जब से मैं बीमार पड़ी ना, तब से इस तरह की सोच भी रखते मुझे लेकर के मुझे नहीं पता था। लेकिन जब अपने फ्रेंड के साथ बातें करने लगे तब मुझे पता चला कि हाँ, मेरे बारे में क्या सोचते हैं अभी प्रेजेंट में, क्योंकि समय के साथ लोगों की सोच चेंज होती रहती है। तो क्या बातें कर रहे थे वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग को भी जानना चाहिए, बहुत कुछ सीखने को मिलता है इससे। वह ये था कि मेरे हस्बैंड के जो फ्रेंड हैं, उनकी वाइफ की डेथ हो गई है और बीस पच्चीस लाख रुपए खर्च भी आया था, छः सात महीने से ट्रीटमेंट चल रहा था, पूरे लोग परेशान थे, फैमिली के लोग। तो मुझे लेकर के वो काफ़ी देर तक उनसे बात किए, मुझे एक प्रेरणा स्रोत बताएं कि हाँ, मेरी वाइफ बहुत मेहनत की खुद को ठीक रखने के लिए, और वो मुझे देखे भी है, लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि वो मेरे बारे में ऐसा सोचते हैं। मुझे कभी वो बताया नहीं कभी कि हाँ तुम मेहनत कर रही हो, क्योंकि मुझे पता है कि मैं कितना मेहनत की हूँ खुद को फिट रखने के लिए, क्योंकि मुझे जो बीमारी है वो छोटी बीमारी नहीं है, लंग्स में है, डायरेक्ट लंग्स जिससे हम सांस लेते हैं वो कितना सेंसिटिव होता है, जिसको लंग्स प्रॉब्लम होता है ना वही जानता हूँ। और लंग्स में इतनी सारी गांठें भर गई है, सीने में दर्द रहना, टाइम टू टाइम दर्द रहना, उसको हर वक्त कैसा फील होता है ना वही जान सकता है। जिसको लंग्स प्रॉब्लम होता है उसका वज़न भी नहीं बढ़ता है और हमेशा थकान महसूस करता है। इतना कुछ होने के बावजूद मैं पूरे घर को लेकर के चलती हूँ, पॉजिटिव वातावरण रखती हूँ घर पे, और कितना कुछ की हूँ मैं ठीक रखने के लिए खुद को, ये सारी चीज़ें अपने फ्रेंड के साथ बता रहे थे कि हाँ, मेरे को प्राउड फील होता है अपनी वाइफ पे क्यों इतना कुछ की है और लोगों को गाइड भी की है आयुर्वेद में आने के लिए। और ये बात सच है, मैं हज़ारों लोगों को आयुर्वेद में आने के लिए प्रोत्साहित भी की हूँ और मेरी वजह से हज़ारों लोग आयुर्वेद में आए भी हैं। जो मेरे पहले चैनल पे अट्ठारह हज़ार लगभग सब्सक्राइबर होने वाले सारे के सारे पेशेंट ही है मुझे जहाँ तक लगता है, क्योंकि उसमें बीमारी से रिलेटेड बात करती थी तो पेशेंट ही थे।
हज़ारों लोग आयुर्वेद में आए, कितने लोग एलोपैथिक में ट्रीटमेंट ले रहे थे। कई लोगों को तो पता भी नहीं था कि आयुर्वेद में ट्रीटमेंट भी है, आयुर्वेद में इलाज है और सक्सेसफुल भी होते हैं, ठीक भी होते हैं, लोगों को पता ही नहीं था। मैं ये नहीं कहूँगी कि मैं पूरी तरह से ठीक हो गई हूँ, बीमारी अभी भी है, ठीक होगा कि नहीं पूरी तरह से ये भी नहीं जानती, अगर होगा तो कितना टाइम लगेगा मुझे नहीं पता। लेकिन हाँ, एक बात मैं गारंटी के साथ कहती हूँ कि जो प्रॉब्लम मुझे है, इस प्रॉब्लम में लंबे समय तक रहना, जिस तरह से मैं रहती हूँ ना, घर के सारे काम करना, बच्चों को संभालना इम्पॉसिबल है, बहुत मुश्किल काम है। क्योंकि बहुत सारे लोग इंस्टाग्राम पे थे, जो डिजीज़ मुझे है, जो बीमारी मुझे है, उससे सिमिलर वाले पेशेंट मेरे साथ आए, इंस्टाग्राम पे बातें करते थे, उसमें से ना जाने कितने लोग अब इस दुनिया में नहीं है जिसको सेम टू सेम वही बीमारी थी जो मुझे है। वो इसलिए क्योंकि वो पूरी तरह से आयुर्वेद पे बिलीव नहीं कर पाए और एलोपैथिक ट्रीटमेंट ले रहे थे। सच्चाई है, एलोपैथिक ट्रीटमेंट स्टेरॉयड वगैरह ही दिया जाता है, मुझे भी तो स्टेरॉयड दिया गया था और thank God कि मेरे पास पैसे नहीं थे उस समय ट्रीटमेंट कराने के लिए। अगर पैसे होते तो मैं <laughs> शायद इस दुनिया में नहीं होती, मैं एलोपैथिक ट्रीटमेंट ले रही होती और ऑक्सीजन, वेंटिलेटर, उसके बाद मैं ऊपर चली जाती। पर वेंटिलेटर का खर्च निकालने के लिए मेरे हस्बैंड के पास पैसे नहीं थे। इस वजह से मजबूरी में मुझे घर में ही रह करके दस-दस घंटे, बारह-बारह घंटे, आधी रात को उठ उठ करके खिड़की में बैठ करके अनुलोम विलोम योगा करना, डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करना, क्योंकि मुझसे सांस लिया ही नहीं जाता था इस वजह से। वही हम मेरे हस्बैंड बता रहे थे कि एक चैनल खोली है, लोगों को गाइड करती है, आयुर्वेद में आने के लिए कहती है, अगर आपकी वाइफ भी आयुर्वेद में आई होती तो शायद वो आज ठीक होती और इतने पैसे भी खर्च नहीं होते और आज इस दुनिया में होती। वो कह रहे थे अगर कुछ नहीं होता ना तो कम से कम लाइफ तो बढ़ती, क्योंकि छोटे-छोटे बच्चे हैं उनके, छोटे बच्चों को छोड़ करके ऐसे चले जाने में तो छोटे बच्चों को क्या। और यही चीज़ वो कह रहे थे कि मेरी वाइफ अपने बच्चों का चेहरा देख देख करके ही इतना मेहनत कर रही है, इतनी खाने पीने की शौकीन, जो हर वक्त चटोरा चीज़ खाती रहती थी, मतलब बहुत चटोरी जवान की थी मैं, थी क्या अभी भी हूँ, लेकिन कंट्रोल करती हूँ। तो यही कहते वो कंट्रोल करती, मुझे तो बिलीव नहीं होता है कि वो कंट्रोल करती है लड़की, सात्विक खाना खाती है, सादा बिना मसालेदार खाना खाती है, जहाँ इतना खाने का उसको शौक़ था, गोमूत्र पीती है, जबकि गोमूत्र पीना इतना आसान काम नहीं है, नीम का जूस पीती है। खाने के लिए उसके पास अच्छा है क्या, कुछ भी अच्छा खाने को नहीं है, और वो पंद्रह महीने से कंट्रोल करके है और अभी अपना लाइफ को बढ़ा रही है, और आगे क्या होगा वो तो कह नहीं सकते हैं। तो ये सब चीज़ें वो जब अपने फ्रेंड के साथ कह रहे थे तब मुझे पता चला कि मेरे हस्बैंड मेरी मेहनत को समझ रहे हैं, क्योंकि वो कभी सामने से मेरे मुंह पे नहीं बोले कि हाँ दीप्ति तुम मेहनत कर रही हो, लोगों को गाइड कर रही हो आयुर्वेद में आने के लिए। मुझ पे वो प्राउड फील करते हैं और प्राउडली वो अपने फ्रेंड के से बात कर रहे थे। तो इसी बहाने मुझे पता चला। लेकिन हाँ, मुझे बुरा भी लगा कि कुछ लोग हैं जो उनको पता नहीं है आयुर्वेद के बारे में, जिसमें से उनका फ्रेंड भी थे। वो कहे मुझे बिल्कुल नहीं पता था कि आयुर्वेद से लोग ठीक भी हो सकते हैं। और उनकी वाइफ को यूट्रस की प्रॉब्लम थी, कोई भी सर्जरी कराने की ज़रूरत नहीं, उनकी वाइफ ने सर्जरी कराया था, इन्फेक्शन हुआ और ख़त्म हो गई। तो ये सब चीज़ें थी। तो वो बोले कि देखो भगवान वो रास्ता दिखाता है कि आपको किस रास्ते चलना है, एलोपैथ के रास्ते चलना है या फिर आयुर्वेद के रास्ते चलना है। सच बात बताऊँ, मुझे खुद नहीं पता था कि मुझे आयुर्वेद के रास्ते में चलना है। मैं आयुर्वेद के रास्ते में इसीलिए गई क्योंकि मेरे पास एलोपैथिक ट्रीटमेंट लेने के लिए पैसे नहीं थे। क्योंकि एलोपैथिक ट्रीटमेंट लेने के मतलब मुझे सांस की दिक्कत थी तो नो डाउट मुझे वेंटिलेटर पे जाना ही था। मैं जाती, ऑक्सीजन देता और अगले दिन वेंटिलेटर, क्योंकि वो ऑक्सीजन लेवल चेक करते हैं और ऑक्सीजन लेवल तो बहुत डाउन था मेरा, ठीक है, बहुत ज़्यादा, मतलब 85 के करीब समझ लीजिए, तो इतना डाउन था तो वेंटिलेटर पर जाता, वेंटिलेटर का खर्च कौन उठाता। तो मैं हस्बैंड को बोली कि कर्ज ले करके मेरा इलाज कराने से अच्छा है कि मैं घर पे रहती हूँ और घर पे रह करके अगर मुझे कुछ हो जाता है तो कम से कम अफसोस नहीं होगा कि आप कर्जे में फंसे, क्यों? क्योंकि दो दो बच्चों का लाइफ भी देखना है, उसका फ्यूचर भी देखना है। तो ये सारी चीज़ें बातें क्लियर कर ली थी क्योंकि मुझे हंड्रेड परसेंट बिलीव था तो मैं नहीं रहूँगी। लेकिन हाँ, बाबा रामदेव का एक वीडियो देखे थे जिसमें वो बोले थे लंग फाइब्रोसिस ठीक हो सकता है, ऑक्सीजन लेवल ठीक हो सकता है, ये ये कीजिए। तो उनके कहे अनुसार मैं दस दस घंटे बारह बारह घंटे योगा करने लगी, क्योंकि मैं सुनी थी कि जिसको सीरियस प्रॉब्लम है वो नौ दस घंटे, मतलब कह रहे थे कि जितना ज़्यादा आप योगा करेंगे उतना ज़्यादा फ़ायदा होगा। उसमें से एक वीडियो भी देखे थे एक लेडी का जो कह रही थी कि वो नौ घंटे अनुलोम विलोम करके अपना जो ब्रीदिंग प्रॉब्लम था उसको ऑक्सीजन चढ़ा हुआ था सात लीटर का, तो वो धीरे धीरे करके वो अपना ऑक्सीजन सिलेंडर था वो हटा दी थी। तो ये बात सुन करके मुझे लगा कि जब वो ऐसा कर सकती है तो मैं क्यों नहीं कर सकती हूँ। बस उस लेडीज़ का जो वीडियो था ना वो देख करके मुझे ऐसा फील हुआ कि ट्राई करना चाहिए और मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो बस खिड़की पे बैठ करके मैं करते रहती हूँ। और अभी भी मैं बता दूँ, भगवान को जब अगरबत्ती दिखाते हैं ना मेरे हस्बैंड, मैं तो उनको मना करती हूँ कि पहले तो अगरबत्ती मत दिखाया करो, क्योंकि आप दिया जलाते हैं भगवान के सामने वो सफिशिएंट है। आप अगरबत्ती जलाते हैं तो मुझे प्रॉब्लम होती है। बस वो आधा मिनट अगरबत्ती घुमाते हैं, उसके बाद वो अगरबत्ती बालकोनी में लगा देते हैं, क्योंकि मुझे बहुत प्रॉब्लम होता है। लेकिन वो जो आधा मिनट घुमाते हैं ना भगवान जी के सामने, उसी से मुझे घुटन महसूस होता है। इतनी तकलीफ आज के डेट में बताऊं, जो मेरा प्रेजेंट का सिचुएशन है, अभी भी मुझे घुटन महसूस होता है तब जब कोई अगरबत्ती मेरे सामने दिखाता है थोड़ी देर के लिए। अगर अगरबत्ती कोई जला करके रख दे मेरे सामने तो मैं तो घर से ही निकल जाऊंगी, मैं नहीं रह पाऊँगी। आज मैं थेरेपी सेंटर गई थी और वहाँ पे खिड़की बंद थी, तो मैं उनसे पूछी थेरेपिस्ट से कि कितनी देर ये रूम बंद रहा, क्योंकि मुझे यहाँ पे घुटन महसूस हो रही है। अगर कोई रूम दस मिनट से ज़्यादा भी अगर पूरा चारों तरफ से बंद रहता है तो मुझे सांस लेने में दिक्कत अभी भी होती है अगर बंद है। और ऐसे खिड़की दरवाज़ा खुला है, एयरी है, तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। मैं अभी भी थोड़ा सा खिड़की खोल करके ही सोती हूँ, क्योंकि हवा चेंज होना चाहिए, ऑक्सीजन <laughs> रूम में होना चाहिए, क्योंकि सारे खिड़की दरवाजे बंद कर देंगे तो रूम में ऑक्सीजन होगा नहीं, सांस लेने में तकलीफ होगी। और चेस्ट पेन तो रहता ही है, कभी-कभी रहता है, और इत्तेफाक से इस वक्त भी थोड़ा-थोड़ा है, तो मैं थेरेपी ले रही हूँ, पर मुझे वो थेरेपी उतनी समझ नहीं आ रही है, क्योंकि आप लोग भी जानना चाहते हैं कि मैं अभी इतने दिन ट्रीटमेंट ले रही हूँ तो उससे कितना फ़ायदा किया। हाँ, थोड़ा सा आ, असर है, थोड़ा सा चेस्ट में जो हेवीनेस लगता था वो थोड़ा सा कम हुआ है। तो टेन परसेंट ही मैं हार्डली करूँगी कि मैक्सिमम टेन परसेंट ही रिलीफ है, अदरवाइज़ प्रॉब्लम अभी भी वही है। और कब तक ये प्रॉब्लम चलेगी मुझे खुद नहीं पता। तो थेरेपी ले रही हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि थेरेपी लेने से भी शायद बहुत ज़्यादा मुझे फ़र्क नहीं पड़ा है। बस इतना पड़ा है कि एक के जी वज़न बढ़ गया है, स्ट्रेस लेवल डाउन हुआ है और थोड़ा सा जो चेस्ट का हेवीनेस था वो थोड़ा सा कम हुआ है, बस इतना ही। यही सब चीज़ें मैं आप लोग के साथ शेयर करना चाह रही थी ताकि आप लोग भी समझें कि अगर आप लोग में से कोई या आपके रिलेटिव, पड़ोसी, फ्रेंड्स कोई बीमार है तो प्लीज़ उनको सजेस्ट कीजिए कि वो आयुर्वेद अपनाएं, आसपास देखिए कोई थेरेपी सेंटर है वहाँ पे थेरेपी ले, किसी अच्छे आयुर्वेदिक डॉक्टर से दिखाएं। क्योंकि जब ये सब चीज़ें सुनने को मिलती है तो मुझे बहुत बुरा लगता है। क्योंकि सच बात बताऊँ, एलोपैथ में आप जा रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन एक बार आप आयुर्वेद को भी अपना के देखिए, योगा करके देखिए, डाइट फॉलो करके देखिए, क्योंकि मैं कर रही हूँ तो मुझे बहुत फ़ायदा कर रहा है। अब मेरे जैसे जो सेम केस के पेशेंट है उनका कंडीशन मैं देखी तो वो अभी आगे कुछ नहीं कहूँगी, आगे कुछ कहूँगी तो कंट्रोवर्सी हो जाएगी जो कि नहीं होना चाहिए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय।